Hi guys, this is Aditya from spoken English Guru channel. आप सभी का स्वागत है daily use english sentences के इस वीडियो लेक्चर में। गाइस, आज इस वीडियो लेक्चर में डेली यूज के कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस मैं आपके लिए लेके आया हूं जिनकी जरूरत अक्सर आपको कॉन्वर्सेशन में पड़ती है। इससे क्या फर्क पड़ता है? What difference does it make? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। It doesn't make any difference. मैं अपने दिल को कैसे समझाऊं? How do I convince my heart? या फिर इस सेंटेंस को आप कह सकते हैं how shall I convince my heart. आज के बाद मुझे कभी फोन मत करना। Don't ever call me again. ये सड़क मुंबई जाती है। This road leads to Mumbai. हालांकि आप यहां पर कह सकते हैं this road goes to Mumbai, लेकिन लीड्स टू, लीड टू का आप यूज करते हैं, ये ज्यादा बेहतर विकल्प है। ये सड़क कहां जाती है? Where does this road lead to? ये सड़क किसके घर जाती है? Whose house does this road lead to? मेरे पास पैसे कभी नहीं थे। I never had money. वो भी क्या दिन थे, कसम से। How beautiful the days were, really. आप भी क्या इंसान हो सच में। How great a person you are, really. क्या हो अगर वो तुम्हारा दिल तोड़ दे तो? What if she breaks your heart? अगर वो आपकी बात न माने तो? What if she doesn't obey you? जिंदगी हमें शायद दूसरा मौका न दे। Maybe life doesn't give us another chance. वो मुझे शायद दूसरा मौका न दे। Maybe he doesn't give me another chance. वो मुझे दूसरा मौका न दे तो? What if he doesn't give me another chance? कितना बदल गया तू। How changed you are. समय कितना बदल गया है। How changed the time is. काश तुम मेरे होते। I wish you were mine. काश मैं तुम्हारा होता। I wish I were yours. पागल हो गया है क्या तू? Are you mad or what?
ये बिल्डिंग है या फिर is it a building और व्हाट? ये पेन है या फिर is it a pen और व्हाट? जो हो रहा है होने दो। Let happen whatever is going on. इसी सेंटेंस को एडवांस इंग्लिश में देखिए आप किस तरह से बोल सकते हैं। Let nature take its course. Nature को अपनी दिशा लेने दो, यानी जो हो रहा है उसे होने दो। अक्सर इंग्लिश मूवीज में या इंग्लिश सीरियल्स में आप इस सेंटेंस को सुनेंगे। यादें आज भी धुंधली नहीं हुई हैं। Memories are not yet vanished, या फिर आप कह सकते हैं मेमोरीज आर स्टिल इंटैक्ट। मैंने बहुत कोशिश की पर सब बेकार। I tried a lot but all in vain. मैंने बहुत पढ़ाई की पर सब बेकार। I studied a lot but all in vain. शायद ही किसी ने मुझे ढूँढने की कोशिश की हो। I don't think if someone tried to look for me. वो शायद ही कभी मुझसे मिल पाए। I don't think if he could ever meet me. आपने चप्पलें उल्टी पहन रखी हैं। You have put on your slippers wrong sides. यानी राइट साइड को लेफ्ट में और लेफ्ट साइड को राइट में, यहां पर उल्टा पहनने का ये सेंस है। और जब आप कहते हैं आपकी चप्पलें उल्टी पड़ी हुई हैं, यहां पर उल्टी हो रखी हैं चप्पलें, पैर में उल्टी पहनी है ऐसा नहीं बताया, उल्टी पड़ी हुई हैं चप्पलें। Your slippers are lying upside down. काश मैं घर जा पाता। I wish I could go home. काश मैं आपसे मिल पाता। I wish I could meet you. मैं कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। I will leave no stone unturned. या फिर आप कह सकते हैं I will not leave any stone unturned. मैं ये दिल से करना चाहता हूं। I want to do it wholeheartedly. मैं आपको दिल से पढ़ाना चाहता हूं। I want to teach you wholeheartedly. आज मैं किसी तरह बच गया। I somehow escaped today.
मुझे ये दस रुपए का पड़ा। It cost me ten rupees. हमारे बीच कुछ नहीं है। There is nothing between us. मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? What wrong have I done to you? उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? What wrong has he done to you? किसी ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? What wrong has anyone done to you? इसमें तुम्हारा क्या बिगड़ेगा? What wrong can it cause to you? वो तो तुम्हारा साथ देगा ही। He will obviously support you. या फिर आप कह सकते हैं he will obviously help you. वो तो वहां जाएगा ही। He will obviously go there. उसने ही तो ये कहा था। It was he who had said it. Ram ही तो यहां आया था। It was Ram who had come here. वह फिसल कर गिर गया, यानी वो फिसला और गिर गया। He slipped and fell down. वह कुएं में फिसल कर गिर गया। He slipped and fell into the well. जुबान फिसल गई। It was a slip of tongue. ऐसा कई बार होता है आपके साथ कि आप कहना कुछ चाहते थे और कुछ और कह बैठे, तो आप कहते हैं ओह जुबान फिसल गई। तो यहां पर आप कह सकते हैं it was a slip of tongue. तुम मेरे आगे नहीं टिक सकते। You can't stand against me. ये चप्पलें ज्यादा दिन तक नहीं टिकेंगी। These slippers are not going to stay long.